मेरे हिसाब से दोनों में से जो विनर है, क्लियर विनर, वो फ्लेवर है। तो हे दोस्तों, welcome back to my channel जिसका नाम है Dr. Fit और मैं हूँ डॉक्टर नीरज। तो आज मैं बात करने वाला हूँ ICE-CREAM CHOCOLATE और kesarthandai फ्लेवर की और कंपैरिजन करूँगा दोनों का। आ, मुझे कौन सा पर्सनली अच्छा लगा ये बातें मैं शेयर करूँगा आपके साथ। तो सबसे पहले बात करेंगे टेस्ट की। तो मुझे पर्सनली कौन सा टेस्ट अच्छा लगा, वैसे मैं फिर से बता दूँ कि टेस्ट सब्जेक्टिव है। आ, मुझे जो टेस्ट अच्छा लगा वो हो सकता है कि आपको अच्छा ना लगे और जो आपको अच्छा लगा हो सकता है कि मुझे अच्छा ना लगे। तो बेसिकली kesarthandai और ICE-CREAM CHOCOLATE में मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया था कि मुझे kesarthandai ज़्यादा अच्छा लगा, लेकिन जैसे मैं यूज़ करते गया ICE-CREAM CHOCOLATE को और मेरा पैलेट उससे एडजस्ट होते गया तो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगने लगा ICE-CREAM CHOCOLATE। तो टेस्ट के मामले में मैं kesarthandai को देना चाहूँगा 8.5 मार्क्स और ICE-CREAM CHOCOLATE को 9 या 9.5 मार्क्स आउट ऑफ 10। तो यहाँ पे इस मामले में the winner is ICE-CREAM CHOCOLATE। Okay, so next हम बात करेंगे इसके मिक्सेबिलिटी की। तो इसकी मिक्सेबिलिटी कैसी है? बेसिकली मिक्सेबिलिटी का कोई इशू नहीं है दोनों भी फ्लेवर्स में। दोनों की मिक्सेबिलिटी एकदम बढ़िया है और कोई भी प्रॉब्लम नहीं, कोई भी लम्प्स नहीं मिलेंगे। तो दोनों को मैं 9.5 आउट ऑफ 10 दूंगा। तो यहाँ पे दोनों का टाई है, तो ये स्कोर्स काफ़ी एकदम क्लोज चल रहे हैं। तो देखते हैं आगे। आगे मैं बात करूँगा इसके डाइजेस्टिबिलिटी की। तो मुझे दोनों को अगर मैं कंपेयर करूँ तो मुझे थोड़ा सा kesarthandai में, मैंने पिछ-, पिछली वीडियो में भी बताया था, kesarthandai में थोड़ा सा मुझे डाइजेशन इश्यूज़ हुए और, अ, स्टार्टिंग में जो इश्यूज़ हो, ट्रबल हुए थे वो बाद में कम हो गए थे, लेकिन फिर भी मैं इस पॉइंट को कंसिडर करते हुए इसको थोड़े से कम मार्क्स दूंगा, क्योंकि मुझे ICE-CREAM CHOCOLATE में कुछ भी इशू फील नहीं हुए। The digestion was very smooth, कुछ भी डायरिया या लूज स्टूल एक बार भी नहीं हुआ। मैंने जब प्रोटीन स्टार्ट किया तभी भी कुछ इशू नहीं हुआ। तो मैं ICE-CREAM CHOCOLATE को 9.5 दूंगा और kesarthandai को आई विल गिव एन 8, क्योंकि स्टार्टिंग में इश्यूज़ हुए। उसके बाद मैं बात करूँ प्राइस की, तो ये बहुत ज़्यादा मतलब इसमें डिफरेंस है। तो बहुत सारी चीज़ों को अगर मद्देनज़र रखते हैं तो प्राइस एक सबसे मेन चीज़ आ जाती है जहाँ पे आप चूज़ कर सकते हो कि ये प्राइस पे आप कंफर्टेबल हो या नहीं हो। तो मैं अभी एक, अ, मेरे मोबाइल में कैलकुलेटर खोल के आपको जस्ट बताऊंगा kesarthandai जो फ्लेवर है वो मैंने लिया था डायरेक्ट MUSCLEBLAZE की वेबसाइट से, और जो ICE-CREAM CHOCOLATE FLAVOUR है वो मैंने लिया था अमेज़ोन से। आपको मैंने ये पिछली वीडियो में बताया था। तो आ, मुझे जो ये MUSCLEBLAZE का kesarthandai FLAVOUR पड़ा था वो 1799 का, मतलब 1800 का, और जो MUSCLEBLAZE का ICE-CREAM CHOCOLATE पड़ा था वो भी 1800 का ही पड़ा था, 1799। लेकिन दोनों में बहुत डिफरेंस है। जो kesarthandai था वो 750 ग्राम्स का था और जो ICE-CREAM CHOCOLATE है वो 600 ग्राम्स का है, और इसलिए दोनों में सर्विंग साइज़ भी डिफरेंस है। जो 750 ग्राम्स का kesarthandai है उसमें 21 सर्विंग्स मिलते हैं, और जो 600 ग्राम्स का ICE-CREAM CHOCOLATE है उसमें 18 सर्विंग्स मिलते हैं। तो मैं कैलकुलेट करूँगा, पहले आपको दिखाता हूँ कैलकुलेटर। 1800 डिवाइडेड बाय 21 जो kesarthandai का है, तो आपको अराउंड एटी फाइव रुपीज़ सेवेंटी वन पैसा एक स्कूप का पड़ेगा प्राइस। जो kesarthandai का प्राइस है eighty five rupees, around eighty six rupees पकड़ेंगे। और जो ICE-CREAM CHOCOLATE है, क्योंकि वो डायरेक्टली WHEY PROTEIN है तो उसका सर्विंग साइज़ छोटा है, और 600 ग्राम्स में आपको ज़्यादा सर्विंग्स मिल रहे हैं। जैसे 600 ग्राम्स में आपको 18 सर्विंग्स मिल रहे हैं, यहाँ 750 ग्राम्स होके भी आपको सिर्फ 21, 3 सर्विंग्स ही ज़्यादा मिल रहे हैं, तो वो डिफरेंस है। अभी कॉस्ट की बात करेंगे ICE-CREAM CHOCOLATE की, तो 1800 डिवाइडेड बाय 100, ये कैलकुलेट करने की ज़रूरत ही नहीं है। फिर भी एटीन, एटीन सर्विंग्स के लिए आपको हंड्रेड रुपीज़ पर सर्विंग का कॉस्ट है, जो कैलकुलेट करने की ज़रूरत ही नहीं है। सो, <clears throat> यहाँ पे बहुत ज़्यादा ज़्यादा डिफरेंस आ जाता है। कंपेयर करें प्राइस को तो kesarthandai क्लियर विनर है। लेकिन मैं, मेरा मानना यह है कि आप अगर PROTEIN ख़रीद रहे हो तो आपको अच्छी क्वालिटी वाला PROTEIN ही ख़रीदना चाहिए। हालांकि दोनों भी, दोनों की क्वालिटी बहुत अच्छी है, लेकिन जो kesarthandai है वो मुझे कहीं ना कहीं थोड़ा सा डाइजेशन इश्यूज़ और ये इसकी वजह से मुझे उतना अच्छा नहीं लगा। मतलब अच्छा है but not at that peak. और जो ICE-CREAM CHOCOLATE है, हालांकि उसकी कॉस्ट ज़्यादा है, हंड्रेड रुपीज़ पर सर्विंग आ रही है उसकी कॉस्ट, फिर भी मैं प्रेफर करूँगा ICE-CREAM CHOCOLATE को। तो ये रहा छोटू सा डब्बा मेरा ICE-CREAM CHOCOLATE का, ये मैंने दिखाया था पिछली वीडियो में। तो मैं, मेरा प्रेफरेंस है ICE-CREAM CHOCOLATE, वो मेरा पर्सनल प्रेफरेंस है। तो अब सब चीज़ों को मिला के मेरे हिसाब से जो क्लियर विनर है वो मैं नहीं बताऊंगा, वो आप कमेंट सेक्शन में बताइए, क्योंकि अगर मैंने बता दिया तो फिर वो सब्जेक्टिव इशू हो जाएगा। किसी को kesarthandai FLAVOUR अच्छा लगेगा, किसी को ICE-CREAM CHOCOLATE। तो मेरे हिसाब से मेरा पर्सनल फेवरेट है ICE-CREAM CHOCOLATE। थोड़ा सा चॉकलेट का वाइब आ जाता है और जो स्वीट टूथ है वो क्रेविंग कम हो जाता है। हालांकि kesarthandai भी बहुत स्वीट है, लेकिन kesarthandai थोड़ा सा ओवर पावर कर जाता है स्वीटनेस के मामले में, क्योंकि kesarthandai ज़्यादा ही स्वीट है, मुझे उतना स्वीट नहीं पसंद।
ICE-CREAM CHOCOLATE जो है वो परफेक्ट स्वीट है, परफेक्ट टेस्ट और सब कुछ सारी चीज़ें एकदम परफेक्ट है। थिक शेक मिलता है आपको, एकदम बढ़िया शेक, आप पी सकते हो, ओट्स में डाल के भी खा सकते हो, तो डेफिनेटली आप परचेस कर सकते हो। वैसे एक चीज़ मैं सोच रहा हूँ, मैं एक FATLOSS सीरीज़ चालू करने की सोच रहा था। अ, मैं एक FATLOSS फेज़ पे हूँ और मैं ओबीज़ बंदा हूँ, अभी भी ओबीस ही हूँ, तो मैं एक FATLOSS फेज़ पे हूँ और मुझे पता है कि जो ओबीज़ बंदे हैं वो FATLOSS फेज़ में कितना स्ट्रगल करते हैं, कितनी चीज़ों को लेके सोचते रहते हैं, बार बार यूट्यूब वीडियो सर्च करते हैं। तो मैंने सोचा एक सीरीज़ बना दूँ, मैं अपनी लाइव ट्रांसफॉर्मेशन सीरीज़ चालू करूँ और हर एक थोड़े दिनों के अंदर लाइक इन फोर वीक्स और सिक्स वीक्स मैं अपनी ट्रांसफॉर्मेशन अपडेट देता रहूँ, मेरे डाइट के बारे में अपडेट्स देता रहूँ और मेरी रेसिपीज़ जो कुछ मैंने खुद बनाई है, खुद से ईजाद की है और जो खुद मैंने यूट्यूब पे देखकर थोड़ा बहुत अल्ट्रेशन करके बनाई है, वो सारी रेसिपीज़ मैं आपके लिए लेते लेके आता रहूँ और जो भी ओबीज़ बंदे हैं वो लोग मेरे साथ ट्रांसफॉर्म करें। तो मैं चाहता हूँ कि एक टीम तैयार हो जाए और सारी टीम मिलके साथ में ट्रांसफॉर्म करे और फैट टू फिट का रास्ता इजी हो जाए। तो let's get started. Next video probably on FATLOSS series part one या फिर एपिसोड वन जो भी कहना है। तो let's see you in the next video. Till then stay connected, like this video, share this video and subscribe to my YouTube channel. Goodbye.